तो देखिए, आज छोटा बेबी के लिए बहुत ही सुंदर दो कलर का कैप बनाए हैं। टोपी है, छोटा बच्चा का है, ज़ीरो से लेके तीन से चार मंथ बच्चा के आराम से आ जाएगा। देखिए, बहुत ही आसान है इसको बनाना, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो इसको देखिए कैसे बनाए हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए, इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम सात फंदा ले लेंगे। इस टोपी को बनाने के लिए सात फंदा सबसे पहले ले लेंगे। और देखिए, सात फंदा में यहाँ बनाना शुरू करेंगे। देखिए, इस तरीका से जाली डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे और छः जाली यहाँ पे बनाएंगे। सात फंदा लिए हैं और छः जाली हम यहाँ पे शुरू से ही बनाएंगे। ये टोपी को ऊपर से बनाना शुरू किए हैं। देखिए, छः जाली यहाँ बना दिए, सात फंदा दिए थे और छः जाली यहाँ बनाए हैं। और उल्टा में सारा को उल्टा बना लेंगे, सीधा तरफ से जाली देंगे और उल्टा तरफ से सारा को उल्टा बना लेंगे। तो देखिए, उल्टा तरफ से सारा को उल्टा बना लिए। अब सीधा तरफ फिर से आ गए। यहाँ छः जाली दिए हैं, उसको रिपीट करना है छः जाली को। अब यहाँ एक फंदा दो फंदा बनाएंगे, फिर यहाँ जाली डालेंगे। इसी तरीका से फंदा बढ़ते जाएगा। फिर यहाँ देखिए दो फंदा बनाए, फिर जाली देंगे। इसी तरीका से यहाँ जाली डालना है। छः जाली है, छः जाली को ऊपर तक ले जाना है। देखिए, इसी तरीका से जाली जहाँ जहाँ है उसके सामने जाली डालते जाना है। जो सीधा फंदा बनना रहेगा उसको सीधा बना लेना है, जाली के सामने जाली को डालते जाना है। एक जाली लास्ट में डालेंगे। देखिए, टोटल छः जाली डाल रहे हैं और उल्टा साइड से पूरा को उल्टा बना लेंगे।
तो देखिए उल्टा साइड से पूरा को उल्टा बना लेंगे। उल्टा साइड से पूरा उल्टा ही बनेगा, सीधा साइड से ही केवल जाली पड़ेगा। अब यहाँ देखिए तीन फंदा बढ़ के हो गया, तीन फंदा बनाएंगे फिर जाली डालेंगे। एक फंदा बिने थे तब जाली दिए थे, फिर दूसरा कांटा में दो फंदा बिने तब जाली दिए, फिर अब तीन का तीन फंदा बिने हैं तब दिए। इसी तरीका से फंदा बढ़ते जाएगा और जाली भी बढ़ते जाएगा। देखिए यहाँ सामने पड़ेगा, वो अपने आप यहाँ दिख जाता है कि यहाँ जाली डालना है। देखिए इस तरीका से देख करके और जाली डालते जाना है और सीधा बना लेंगे। सीधा साइड से सीधा बनाएंगे और जहाँ जाली है उसको जाली डालना है। इसी तरीका से पूरा बनाएंगे। लास्ट में एक जाली ज़रूर डालेंगे, वो लगा के छः जाली है। देखिए अब उल्टा साइड से पूरा फंदा को उल्टा बना लेंगे। उल्टा साइड से पूरा उल्टा बना लिए। अब फिर से सीधा साइड आ गए। देखिए इसी तरीका से जाली डालेंगे, ग्यारह जाली हो जाएगा जब तक जाली डालेंगे। सीधा साइड से सीधा बनाएंगे और जहाँ जाली है जहाँ जाली डालते हुए ग्यारह जाली बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। तो देखिए उसी तरीका से बनाते हुए ग्यारह जाली डाल लिए। देखिए देखिए धीरे धीरे बनाते हुए उसी तरीका से ग्यारह जाली हम बना लिए हैं। यहाँ गिनती कर लेना है, ग्यारह जाली टोटल है। देखिए ग्यारह जाली पूरा बना लिए, छः जाली इस तरीका से है और ग्यारह जाली टोटल बनाए हैं।
अब यहाँ देखिए उल्टा साइड आ गए। टोटल फंदा यहाँ गिन लेंगे तो सेवेंटी थ्री फंदा हो गया है। अब यहाँ जाली को बंद करेंगे, इसलिए फंदा यहाँ गिन लेंगे। आप इससे बड़ा बनाना चाहते हैं, एक छः महीना से साल भर तक के बच्चा को बनाना चाहते हैं तो यहाँ बारह जाली तक बना सकते हैं। बारह जाली में आ जाएगा उतना बड़ा बच्चा का। बारह नहीं तो पंद्रह, हाँ वो इसी बारह तेरह जाली में आ जाएगा। जाली यहाँ आप अपना हिसाब से बढ़ा लेना है तो टोपी बड़ा हो जाएगा। बस हम ग्यारह जाली का बना रहे हैं, वही हिसाब से आप अपना बच्चा को देखते हुए उसको जाली को बढ़ा लेना है। एक दो तीन जितना जाली हो बढ़ा लेना है। अब यहाँ देखिए दूसरा कलर का उन यहाँ ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ design डालने के लिए उल्टा साइड से दूसरा कलर का ऊन ज्वाइंट कर लिए। दो कलर से हम बना रहे हैं टोपी को। दूसरा कलर के ऊन ज्वाइंट किए हैं उल्टा साइड से। सारा फंदा को उल्टा उल्टा बना लेते हैं। Design सीधा साइड में डलेगा। देखिए इसी तरीका से टोटल फंदा उल्टा उल्टा बना के ले लिए। देखिए अब सीधा साइड आ गए। अब यहाँ design डालेंगे। अब यहाँ design डालेंगे। पहला फंदा इस तरीका से उतार लिए। अब दो फंदा को इस तरीका से करेंगे और जो नहीं खिंचाएगा उससे बनाएंगे और जो खिंचाता है उससे खींच लेंगे। देखिए इस तरीका से अब दो फंदा सीधा बना लेंगे। देखिए दो फंदा सीधा बनाए, फिर उसी तरीका से दो फंदा बनाएंगे और पीछे खींच देंगे। ये वाला design पूरा में डालेंगे। दो फंदा सीधा बना लेंगे और दो फंदा में design डालेंगे इस तरीका से। देखिए दो फंदा सीधा बना लिए और दो फंदा में design डालेंगे। दो दो फंदा बीच करके design डाल रहे हैं। ये पूरा लाइन इसी तरीका से कंप्लीट कर लेना है। दो सीधा और दो में design डालेंगे। देखिए दो फंदा फिर से सीधा और दो फंदा में design डालेंगे। डबल फंदा करके इस तरह करके और बना करके खींच लेना है। इसी तरीका से design डाल रहे हैं। यहाँ थोड़ा सा देखिएगा किस तरीका से डाल रहे हैं। बस यही वाला पूरा कांटा ही बनेगा।
ये दो सीधा बनाएंगे और दो फंदा में design डालेंगे। दो सीधा बनाएंगे, दो फंदा में design डालेंगे। इसी तरीका से बनाते हुए पूरा लाइन कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए उसी तरीका से बनाते हुए पूरा लाइन ही कंप्लीट कर लिए। ये लास्ट का दो है, सीधा इसको बना लेंगे। देखिए इस तरीका से design है। अब उल्टा साइड से सारा फंदा को उल्टा बना लेंगे। उल्टा साइड से सारा फंदा उल्टा ही बनाएंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और वीडियो को देखिएगा, बनाइएगा, कैसा बना कमेंट करके बताइएगा, सपोर्ट कीजिए। उल्टा साइड से सारा फंदा को उल्टा ही बना लेंगे। देखिए फिर से सीधा साइड आ गए, फिर सीधा साइड आ गए। चार चार कांटा के लाइन बनाएंगे, चार कांटा उस कलर से बनाएंगे और चार कांटा दूसरा कलर से बनाएंगे। तो देखिए दूसरा लाइन में आ गए। ये दोनों उस समय खींचे वाला बनाए थे, तो इस समय इसको सीधा बना लेंगे। देखिए सीधा बना लिए, जहाँ यहाँ पहले design डाले थे इस कांटा में यहाँ सीधा बनाए। अब जहाँ सीधा दो फंदा बनाए थे वहाँ पे design डालेंगे। आप बनाइएगा तो पता लग जाएगा कि कौन सा design डाला हुआ है और कौन सा सीधा बना हुआ है। जहाँ सीधा बना हुआ है जहाँ दूसरा कांटा में design डलेगा और जहाँ बना हुआ है design वहाँ दो फंदा सीधा बनेगा। देखिए इस तरीका से, देखिए इस तरीका से तो तिरछा तिरछा design बहुत ही सुंदर बन जाता है। देखिए दो फंदा इस तरीका से बनाएंगे और दो बना हुआ है उसको सीधा दो फंदा। इसी तरीका से बनाते हुए पूरा लाइन कंप्लीट करेंगे।
इसी तरीका से बना के टोटली कंप्लीट करते हैं। देखिए पूरा ही कंप्लीट कर लिए उसी तरीका से। अब उल्टा साइड से दूसरा कलर फिर से ज्वाइंट करेंगे। चार चार कांटा का डिजाइन बनाएंगे। यहाँ अब दूसरा कलर फिर से ज्वाइंट करेंगे और पूरा फंदा को उल्टा बना लेंगे। उल्टा साइड से दूसरा कलर ज्वाइंट करेंगे और पूरा फंदा एक लाइन उल्टा बना लेंगे। सीधा साइड से डिजाइन बनेगा। ये पूरा फंदा उसी तरीका से उल्टा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए उल्टा साइड से कलर चेंज किए हैं और पूरा उल्टा बना के यहाँ कंप्लीट कर लिए। अब सीधा साइड आ गए। अब यहाँ डिजाइन इससे भी बनाएंगे, उसी तरीका से बनाएंगे। जहाँ डिजाइन बना हुआ है जहाँ दो फंदा सीधा बनाएंगे और जहाँ दो फंदा सीधा बना हुआ है वहाँ पे डिजाइन डालेंगे। देखिए इस तरीका से दिख जाता है। तो दो फंदा ही पहले वाला बिना हुआ है तो इसमें डिजाइन डालेंगे। और देखिए अगला दो फंदा डिजाइन डाला हुआ है तो उसको सीधा बना लेंगे। देखिए इस तरीका से यहाँ सीधा बना लिए। यहाँ देखिए दो फंदा बना हुआ है तो यहाँ पे डिजाइन डालेंगे। सिर्फ कलर चेंज करना है, डिजाइन सेम बनते जाएगा इसी तरीका से। जहाँ डिजाइन डाला हुआ है वहाँ पे दो फंदा सीधा बनाएंगे और जहाँ दो फंदा सीधा बना हुआ है वहाँ पे दो फंदा डिजाइन डालेंगे। इसी तरीका से बनाएंगे।
तो देखिए इसी तरीका से दो दो धारी चार चार कांटा बनाते हुए कंप्लीट करते हैं। जितना लंबा हमको चाहिए उतना लंबा बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए दो कांटा इससे बनाए हैं, चार कांटा इससे बनाए हैं, चार कलर से बनाएंगे, दोनों कलर मिक्स करते हुए जितना ज़रूरत हो उतना लंबा बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए इस तरीका से चार चार कांटा बनाते हुए कंप्लीट कर लिए। तो देखिए चार कांटा ही बनाए हैं, चार कांटा रेड कलर वाला से डिजाइन डाले हैं, फिर इससे, फिर इससे और फिर यहाँ चार चार कांटा प्लेन बनाए हैं, दो धार, दो धारी उससे और दो धारी उससे। देखिए इस तरीका से ये दोनों डिजाइन डाले हैं और फिर यहाँ से दो दो धारी प्लेन बनाए हैं। इस तरीका से बनाते हुए कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ से सिंगल कलर से ऊपर बनाएंगे छः लाइन उल्टा उल्टा। अब यहाँ लाल वाला फंदा, लाल वाला धागा है उसको काट के हटा देते हैं, अब इसका काम नहीं है। इसको यहाँ देखिए इस तरीका से चाप देंगे, बनाते हुए अंदर ले आएंगे इस तरीका से। अब यहाँ दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बना करके छः लाइन कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए एक, एक कलर से, यहाँ डबल कलर नहीं लगाएंगे, एक कलर से ही छः लाइन बनाएंगे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा। देखिए इस तरीका से बन के तैयार होगा। देखिए दोनों तरफ से इसी तरीका से बनाएंगे छः लाइन। तो देखिए छः लाइन बना लिए। यहाँ से ग्यारह जाली दिए यहाँ तक, फिर चार चार कांटा का ये लाइन बनाए हैं देखिए, और फिर यहाँ ये छः धारी ई बना लिए। अब देखिए उल्टा साइड आ गए और सारा फंदा को बंद कर लेते हैं। आप टोपी को अपना हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। ये टोपी जो फंदा हम लिए हैं वो फंदा जीरो से लेके तीन से चार महीना बच्चा के आएगा, उससे बड़ा बच्चा कोई नहीं होगा। उसके लिए जाली को और आप बढ़ा लेना है और वहाँ पे जाली बढ़ा करके और ऊपर का प्रोसेस जैसे है उसी तरीका से बना लेना, सिर्फ जाली को बढ़ाना है। देखिए सारा फंदा घटा करके हम ले लिए।
देखिए इस तरीका से बनके तैयार हो गया। अब इसको सिलाई करेंगे। देखिए इस तरीका से सिलाई करेंगे, सीधा साइड अंदर रखेंगे और उल्टा साइड ऊपर रखेंगे। एक साल बच्चा को बनाने के लिए आप पंद्रह जाली पंद्रह जाली लगभग में हो जाएगा, एक साल बच्चा तक के बढ़िया से आ जाएगा। तो आप अपना हिसाब से इसको बना सकते हैं। बहुत आसान है इसको बनाना, बहुत जल्दी बन जाता है। आप सिंगल कलर ऊन से भी इसको बना सकते हैं। तो देखिए पूरा को सिल लेते हैं। तो देखिए सिलाई कर लिए। अब इसको पलट के दिखाते हैं। तो देखिए कितना सुंदर टोपी बनके तैयार हो गया। तो देखिए बहुत सुंदर टोपी बनके तैयार हो गया छोटा बेबी के लिए। देखिए इसको इसमें पहना के दिखा रहे हैं तो एकदम लूज आ रहा है। तीन से चार मंथ बच्चा का बहुत ही अच्छा ही बन के इतना फंदा में तैयार हो जाएगा। देखिए इस तरीका से आ जा रहा है। अब इसका देखिए ऊपर का फुदना बनाएंगे। देखिए इस तरीका से लपेट लेंगे। इस तरीका से लपेट लिए। अब यहाँ धागा को काट देंगे। इसको इस तरीका से यहाँ बांध लेते हैं। अब फिर देखिए अब इसमें इसको सिल देंगे, सीधा साइड से सिलेंगे। देखिए सीधा साइड इसको रखेंगे और उल्टा साइड से इस पर धागा चलाएंगे। अंदर से लेके ऊपर तक इसको बांधेंगे, अच्छा से बांध देंगे कि खुले ना। इस तरीका से बांधते हुए अच्छा से इसको अंदर की साइड से धागा लेकर के और बांध लेना है। देखिए इस तरीका से अंदर के साइड से धागा लिए और इसको बांध दिए। इस तरीका से इसको बढ़िया से पक्का कर लेना है।
अब इसको इस तरीका से फैला देंगे। अब अंदर से इस धागा को गेठी दे करके काट लेंगे, हटा देंगे। तो देखिए टोपी बन के यहाँ रेडी हो गया। आप चाहें तो इसको बीच से इस तरीका से काट भी सकते हैं, हम इसको नहीं काटे हैं, इसी तरीका से छोड़ दिए। देखिए बन गया फुदना। तो देखिए बहुत ही सुंदर टोपी बन के तैयार हो गया है। तो बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा। Thank you.